प्रिस्री वीडियो में में चीखा था कि कैसे हम किसी नंबर की डिर्स का सम और डिफिर्स फाइंड कर सकते हैं यह उसी वीडियो का part 2 है जिसे मैं आपनों के लिए वाइलूप में डिजाइन कर रहा हूं जो भी वाइलिबस में इस प्रोग्राम में यूज करने वाला हूं वो सभी वाइलिबस में हाँ डिफाइन कर लेता हूं अब सबसे प्रे में यूज से पूछ रहा है एक नंबर अब एक बार जब यह नंबर हमें मिल गया एन तो हम कुछ initialization परफॉर्म कर रहा हूं मैं M में assign कर रहा हूं N की value तो जो भी original value N थी वो M में आ गई इसी तस से मैं I को initialize कर रहा हूं 1 से Sum 1 और Sum 2 दोनों को मैं initialize 0 रख रहा हूं तो हम यहाँ पर एक value परफॉर्म करें जब तक M not equal to 0 है हम हर बार फाइं करेंगे आर यह रिमेंडर जो है M % 10 हम अपर एक condition दे रहे हैं कि I even है या odd अगर I % 2 not equal to 0 है या अगर वो odd term है तो Sum 1 में plus हो नहीं तो फिर Sum 2 में plus हो अब में I को भी increase करना है और साथ साथ लिखना है M equal to M upon 10 जिसे कि जो जो digits consider होगे वो फिल से consider ना हो अब जैसे loop complete हुआ तो प्रिंट करवाएंगे अब मने finish लगाई कि क्या Sum 1 greater than Sum 2 है अगर हाँ तो difference प्रिंट हो Sum 1 minus Sum 2 लेकिन अगर यह condition false है तो perform हो Sum 2 minus Sum 1 और यहां में लेक्ता हूँ return 0 आप मेरे पहले वीडियो को देखके explanation समझ सकते हैं अब इसे compile किया जाए और run किया जाए तो प्रिंट हो रहा है कि जो Terms का Sum है वह है 9 और 12 जो कि सही है और जो difference वह दिख रहा है 3 जैसे हमने कहा 2 3 4 तो हमें दिख रहा है कि जो Term से उनका Sum है 6 और 3 और difference से 3 यह program सही work कर रहा है तो दोस्तों आप सभी का शुक्रिया मेरे इस वीडियो को दिखने के लिए आहे